नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। देश में गर्मी बढ़ने के बाद एक बार फिर सर्दी का कहर लौटता हुआ नजर आ रहा है। मौसम विभाग ने इक्कीस फरवरी से पच्चीस फरवरी के बीच पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय लगातार होगा, जिसके चलते इलाकों में बर्फबारी और बारिश की संभावना जता दी है। और वहीं लगातार बारहवें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी देखी गई है। दिल्ली में पेट्रोल की कीमत उनतालीस पैसे बढ़कर नब्बे दशमलव पाँच आठ रुपये प्रति लीटर हो गई है, जबकि डीजल के दाम सैंतीस पैसे की बढ़त के साथ अस्सी दशमलव नौ सात रुपये प्रति लीटर हो गए हैं। और वहीं Bjp नेता शाजिया इल्मी ने BSP के पूर्व सांसद Akbar Ahmad Dampi पर बदसलूकी का आरोप लगाया। Bjp नेता ने इस संबंध में दिल्ली के वसंत कुंज थाने में शिकायत दर्ज कराई। Maharashtra में बढ़ते Corona संक्रमण को देखते हुए होने वाली किसान Mahapanchayat की इजाजत नहीं दी गई है। बावजूद इसके संयुक्त किसान मोर्चा की कोर कमेटी ने फिर से Mahapanchayat की अनुमति के लिए आवेदन किया। एक बार फिर CoronaVirus के दैनिक मामलों में बढ़ोतरी देखी गई है। बीते चौबीस घंटे की बात करते हैं तो CoronaVirus के संक्रमण के तेरह हजार से ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं पिछले चौबीस घंटे की बात करते हैं तो Corona की वजह से एक सौ एक मरीजों की मौत हो गई। TamilNadu में पचपन वर्षीय एक महिला ने अपनी पोती की हत्या कर दी है, जिसके बाद परिवार में हड़कंप मच गया। पुलिस ने हत्या के आरोप में महिला को गिरफ्तार किया है। फिलहाल पुलिस महिला से पूछताछ में जुटी। PaniPat में पिता की डांट से नाराज होकर घर से गए बीस वर्षीय बेटे का छह दिन बाद शव मिला है। पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है। युवक की जान कैसे गई, इसकी जांच की जा रही है। हिमाचल प्रदेश की मंडी में अंबाला के कारोबारी से बिना बिल के सत्तावन लाख के आभूषण बरामद किए गए हैं। फिलहाल टीम कारोबारी से पूछताछ में जुटी हुई है। और वहीं हिमाचल के सिरमौर जिले में एक महिला को लॉटरी का झांसा देकर शातिर ने सत्रह लाख रुपए लूट लिए। पुलिस ने महिला की शिकायत पर मामला दर्ज कर आगामी छानबीन शुरू की। हरियाणा के करनाल में धुंध के कारण एक स्कॉर्पियो और कैंटर की आमने सामने की टक्कर हो गई है, जिसमें स्कॉर्पियो सवार पांच लोग गंभीर रूप से घायल। पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भर्ती किया। गाड़ी की तलाशी लेने पर पुलिस को गाड़ी से सोलह लाख रुपए की नकदी मिली है। पुलिस जांच कर रही है। और वहीं सोनीपत में जीटी रोड पर मुरथल स्थित रॉयल ढाबे पर खाना खाने रुके दिल्ली के परिवार को पिस्तौल दिखाकर तीन बदमाशों ने सोने के आभूषण लूट लिए। इसी बीच ढाबे पर खाना खाने रुकी बारात में शामिल व्यक्ति ने लूटपाट का विरोध किया तो बदमाशों ने उसके कमर और पैर में गोली मार दी। कानपुर में देर रात Panchayat चुनाव की रंजिश में दो भाजपा समर्थक युवकों की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। घटना को अंजाम देकर आरोपी मौके से फरार। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच शुरू की। उत्तर प्रदेश के देवरिया में मामूली विवाद में ननद ने भाभी को धक्का देकर गिरा दिया था, जिससे उसकी मौत हो गई है। पुलिस घटना में शामिल ननद और उसके बेटे को गिरफ्तार कर ले गई है। हमीरपुर में सरकारी स्कूल के लैब असिस्टेंट से पुलिस ने चौंतीस ग्राम चरस बरामद की है। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया है, जांच की जा रही है।
बिजनौर के नजीजाबाद में ट्रैक्टर ट्रॉली और कार में भिड़ंत हो गई है। हादसे में दुल्हन की एक्सीडेंट से मौत हो गई है और वहीं कार सवार दूल्हा गंभीर रूप से जख्मी हो गया है। पुलिस ने घायल को अस्पताल में भर्ती किया है। खबर फिरोजाबाद से है, जहां पर एक सिपाही ने पंखे से लटककर आत्महत्या कर ली है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर मेडिकल कॉलेज पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया है। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक की माने तो मृतक सिपाही एक लड़की से मोहब्बत करता था। लड़की ने शादी से इनकार किया तो की आत्महत्या। गाजियाबाद की एक अदालत ने युवती से गैंगरेप करने के मामले में पांच आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने के आदेश दे दिए हैं। अदालत ने सभी आरोपियों को कांग्रेस नेता हरेंद्र कसाना, धर्मेंद्र मोहन, दिनेश और देवराज के खिलाफ उचित धाराओं में मुकदमा दर्ज कराने के आदेश दे दिए। खबर कन्नौज से है, जहां पर अपहरण के मामले में गिरफ्तार महिला आरक्षी मीरा देवी को जेल भेज दिया गया है। उसके खिलाफ पुलिस के उच्च अधिकारी को रिपोर्ट भी भेज दी गई है। हरियाणा के सोनीपत जिले में एक महिला की चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई है और उसके पति को पेट्रोल डालकर जिंदा जला दिया गया है, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। दिल्ली के नजफगढ़ में पुलिस की स्पेशल सेल और काला जेठड़ी गैंग के बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई है। मुठभेड़ में दो बदमाश को गोली लगी है। पुलिस ने तीन आरोपी को गिरफ्तार किया है। सीतापुर में विवादित जमीन को लेकर दो पक्षों में जमकर विवाद हुआ। एक पक्ष के कई लोगों ने मिलकर महंत पर हमला कर दिया। चाकू से कई वार किए गए हैं, जिसमें महंत गंभीर रूप से जख्मी हो गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। मुश्किल कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, संकट कितना भी क्यों ना गहरा जाए, एक्टर सोनू सूद लोगों को उम्मीद का दामन नहीं छोड़ने देते हैं। चमोली हादसे में मृत परिवार की चार बेटियों को गोद लेना चाहते हैं सोनू सूद और उनकी आगे की पढ़ाई से लेकर शादी तक का खर्च उठाने को तैयार है। शादी के पांच दिन बाद एक्ट्रेस दिया मिर्जा वापस काम पर लौट गई हैं। शुक्रवार को दिया बेहद सिंपल लुक में एयरपोर्ट पर स्पॉट की गई। Corona काल के बाद अब धीरे धीरे बॉलीवुड इंडस्ट्री की गाड़ी भी पटरी पर वापस लौटती हुई नजर आ रही है। रणवीर सिंह की फिल्म 83 की रिलीज डेट आ गई है। क्रिकेट पर बनी इस फिल्म को 4 जून 2021 को रिलीज किया जाएगा। और वहीं सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन तेंदुलकर भी इस साल आईपीएल में खेलते हुए नजर आएंगे, जिसके बाद वो ट्रोल हो गए हैं। अर्जुन की बहन सारा तेंदुलकर ने ट्रोल करने वालों को करारा जवाब दिया है और लिखा, कोई भी तुमसे एक कामयाबी नहीं छीन सकता, ये बिल्कुल तुम्हारी है, मुझे तुम पर गर्व है। फिलहाल पांच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।